नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और उस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Punjab से। भारतीय किसान यूनियन एकता उग्रहन के तीन लोगों को Punjab पुलिस ने किया गिरफ्तार। bharatiya janata party के प्रत्याशी एस आर लद्धर पर किया था जानलेवा हमला। आपको बता दें कि Punjab में इन दिनों विधानसभा चुनावों की तैयारी चल रही है और वोटिंग 20 फरवरी को Punjab में होनी है और उससे पहले किस तरीके से एक पार्टियों के ऊपर किस तरीके से Punjab में हमले हो रहे हैं, ये बात किसी से छुपी नहीं है। और इसी कड़ी में bharatiya janata party के प्रत्याशी एस आर लद्दर पर हमला करने वाले भारतीय किसान यूनियन एकता उग्रहन के तीन सदस्यों को Punjab पुलिस ने गिरफ्तार किया है। और इसी कड़ी में बीकेयू उग्रहन के जो काफी ज्यादा सदस्य हैं अब वो पुलिस स्टेशन के सामने हंगामा कर रहे हैं। यानी कि आप देख सकते हैं कि किस तरीके से Punjab में विधानसभा चुनावों के चलते किस तरीके से प्रत्याशियों की जान पर बनाई है। ये bharatiya janata party की ही बात नहीं है, इसके अलावा जो काफी और भी ज्यादा पार्टियां हैं, अगर हम अकाली दल की भी बात करें तो अकाली दल के ऊपर भी अभी एक दो दिन पहले हमला हुआ है और कई ज्यादा लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। अगर bharatiya janata party के प्रत्याशी एस आर लद्दर की बात करें, जो कि पूर्व आईएएस ऑफिसर भी रह चुके हैं और उनकी जान पर जिस तरीके से लुधियाना के एक गांव में बीकेयू उग्रहन के लीडरों ने जो हमला किया है, ये काफी ज्यादा शर्मनाक है और इसको लेकर लोग काफी ज्यादा Twitter और सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा इस पर टिप्पणी भी कर रहे हैं। अगर बीकेयू की बात की जाए तो आज जो बीकेयू के लोग हैं वो पुलिस थाने के सामने बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं कि उनके जो सदस्य हैं उनको Punjab पुलिस ने क्यों गिरफ्तार कर लिया है। और जिस तरीके से जानलेवा हमला किया गया एस आर लद्दर पर, जो कि bharatiya janata party के Punjab में प्रत्याशी हैं, उनकी जान इतनी ज्यादा सीरियस हो गई और किस तरीके से उनके ऊपर हमला किया गया कि उनकी जान पर बनाई और सिटी सेंटर हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। और उसके बाद जब पुलिस मौका वारदात पर पहुंची और लोगों से जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश की तो जितने भी लोग एस आर लद्दर के साथ थे उन लोगों ने बताया कि किस तरीके से हमला करने वाले लोगों के हाथ में एक अपनी संगठन से जुड़ा झंडा लगा हुआ था और लगातार वो bharatiya janata party के खिलाफ नारे लगा रहे थे। Punjab में जैसे जैसे वोटिंग के दिन नजदीक आ रहे हैं वैसे ही कुछ लोग जो हैं वो आतंक मचाने के लिए Punjab की सड़कों पर उतर आए हैं और उन्हीं में से कुछ लोगों की गिरफ्तारी आज Punjab पुलिस की तरफ से की गई है, जो कि सदस्य हैं बीकेयू उग्रहन के। यानी कि जहां एक तरफ अपने आप को किसान कहने वाले, फार्मर्स कहने वाले ये लोग किस तरीके से आतंक आज Punjab की सड़कों पर मचा रहे हैं। आज bharatiya janata party के प्रत्याशी एस आर लद्दर की जान लेने की कोशिश की गई है। तो अभी कुछ दिन पहले इनकी तरफ से ये भी खबर आई थी कि गृह मंत्री और सहकारी मंत्री गृह Amit Shah जब Punjab आएंगे, लुधियाना आएंगे और वो जनसभा को संबोधित करेंगे, तो उस वक्त में भी इनकी तरफ से प्लानिंग की गई थी सड़कों को घेरने के लिए। और आज किस तरीके से चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि कैसे आखिरकार इन जो संगठनों में एक तरफ अपने आप को किसान कहने वाले ये लोग किस तरीके से खालिस्तानी एजेंडे पर चलकर किस तरीके से प्रत्याशी और नेता हैं उनकी जान को खतरा बन रहे हैं। आपको बता दें कि आज जो Punjab पुलिस ने इन तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, इसको लेकर भी लोग तमाम सोशल मीडिया पर टिप्पणी कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि बीकेयू उग्रहन के, के सदस्य जो इस तरीके से चीजें कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों पर हमला कर रहे हैं, उनकी गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे हैं, हाथों में हॉकियां लेकर चल रहे हैं। ये बात दर्शाती है कि Punjab में जो सरकार है, Punjab में Congress सरकार है और किस तरीके से Congress इन किसानों के पीछे छुपकर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर हमला करा रही है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि सोशल मीडिया पर बैठे वो तमाम लोग कह रहे हैं और जिनको Congress की सरकार के ऊपर लगातार निशाने साधे जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि Punjab की सरकार ही इन सब चीजों के पीछे है और ये बौखलाहट है Punjab सरकार की इस बार विधानसभा चुनाव को लेकर, वोटिंग को लेकर। और यही बड़ा कारण है कि आज Punjab सरकार पूरी तरीके से हार मान चुकी है। चन्नी सरकार के द्वारा ही ये सारी चीजें कराई जा रही हैं। और आज अगर Punjab पुलिस ने ढीलम ढाल करने के बाद एक्शन लिया भी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के ऊपर इतना ज्यादा जानलेवा हमला हुआ है और जो प्रत्याशी के साथ यानी कि पूर्व आईएएस ऑफिसर और एसआर लद्दर के साथ जितने भी लोग रैली में मौजूद थे या फिर जितने भी लोग जो चुनाव प्रचार कर रहे थे उनके साथ मौजूद थे, उनके बाद काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर यह इंटरव्यू वायरल हुआ और चीजें निकलकर सामने आई हैं। उसके बाद जाकर पुलिस ने अगर ये एक्शन लिया भी है तो किस तरीके से बीकेयू के और बीकेयू उग्रहन के जो सदस्य हैं वो कैसे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जहां एक तरफ एक प्रत्याशी की जान लेने की कोशिश की है तो वहीं दूसरी तरफ गिरफ्तारी को लेकर हाहाकार मचाया जा रहा है बीकेयू उग्रहन के सदस्यों की तरफ से और पुलिस स्टेशन के सामने इस तरीके से हंगामा बरपाया जा रहा है। आपको बता दें कि आज अगर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के ऊपर हमला हुआ है बीकेयू उग्रहन के इन सदस्यों की तरफ से, जहां एक तरफ कहा जाता है अगर हम बीकेयू उग्रहन की बात करें तो ये वही लोग हैं जो लगातार अभी कुछ दिन पहले देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जो जितने भी लोग जो दिल्ली के बॉर्डरों को घेर कर बैठे थे उनके लिए एक शब्द का इस्तेमाल किया था और ये कहा था कि ये परजीवी हैं, ये आंदोलनजीवी हैं, जिसको लेकर बीकेयू उग्रहन का कहना था कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ने मैं बेइज्जत किया है और अगर वो सोचते हैं कि हम आंदोलनजीवी हैं तो वो खाना खाना बंद कर दें, वो फसलों को लेना बंद कर दें। और आज किस तरीके से यही लोग Punjab में अगर चुनाव प्रचार करने के लिए अगर लोग जा भी रहे हैं, BJP जा रही है, तो किस तरीके से उन लोगों को जान से मारने की कोशिश की जा रही है और कानून को भी अपना काम करने नहीं दिया जा रहा है। इन सो कॉल्ड किसानों की तरफ से जो एक तरफ अपने आप को कहते हैं कि हम अन्नदाता हैं और वहीं दूसरी तरफ किस तरीके से खुद ही आतंकी रूप दिखा रहे हैं अपना और आतताई बनकर किस तरीके से प्रत्याशियों की जान लेने की कोशिश की जा रही है। अकाली दल के ऊपर भी अभी कुछ दिन पहले हमला हुआ है, जिसकी जांच अभी Punjab पुलिस कर रही है। अब देखना अहम बनता है कि आखिरकार उस पूरे मामले में क्या रिपोर्ट निकलकर सामने आती है। इसके साथ आपको ये भी बता दें कि बीकेयू उग्रहन वही संगठन है जिसकी तरफ से 2021 26 जनवरी को हुई घटना को लेकर ये कहा गया कि जो घटना है ये प्री प्लान्ड है, किसानों को बदनाम करने के लिए ये सारी घटना रची गई है। और वहीं दूसरी तरफ दिल्ली गवर्नमेंट से, केंद्र सरकार से लेकर तमाम बातें कही गई थी दिल्ली पुलिस के लिए कि दिल्ली पुलिस ने ये जो कार्यवाही की है ये इसीलिए की है क्योंकि किसानों को बदनाम किया जाए और किसानों के ऊपर झूठे केस लगाए जा रहे हैं केंद्र सरकार की तरफ से, दिल्ली पुलिस की तरफ से, और पुलिस भी नहीं आ सकती हमारे यहाँ पर। यानी कि जितने भी लोग 26 तारीख के उस दंगे में शामिल थे, जिन्होंने खालिस्तानी फ्लैग को लगाया, हमारे भारतीय ध्वज का अपमान किया और किस तरीके से देश को झुकाने का काम किया, और उन चीजों की सफाई देने में भी सबसे पहले अगर आने वाला कोई संगठन था तो बीकेयू उग्रहनी था, और जिसकी तरफ से कहा गया था कि केंद्र सरकार और पुलिस की सोची समझी साजिश है किसानों को बदनाम करने के लिए। पर आज अगर सच्चाई किस तरीके से सामने आ रही है और किस तरीके से वीडियो भी निकलकर सामने आई उस साजिश को लेकर जिसमें 26 तारीख को किस तरीके से दिल्ली पुलिस के 400 से ज्यादा जवानों को घायल कर दिया गया, और बात अगर तमाम उन लोगों की की जाए कि किस तरीके से केंद्र सरकार पर उन सारी चीजों का ठीकरा फोड़ने की कोशिश की गई, जहां एक तरफ बीकेयू उग्रहन की तरफ से एक दिल्ली पुलिस और केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहरा गया ठहराया गया, तो वहीं दूसरी तरफ राकेश टिकैत का भी यही कहना था। राकेश टिकैत ने भी कहा था कि ये सारी चीजें bharatiya janata party के द्वारा कराई गई हैं। और इसी बीच आपको ये भी बता दें कि जहां बीकेयू उग्रहन की तरफ से लगातार bharatiya janata party के प्रत्याशियों को प्रचार नहीं करने दिया जा रहा है, Punjab में गृह मंत्री Amit Shah के आने से भी पहले इन्होंने कहा कि हम रैली करेंगे, हम प्रोटेस्ट करेंगे रोडों पर खड़े होकर। तो इस रो ये जो बहसबाजी चल रही है Punjab में प्रोटेस्ट को लेकर, इसमें कहीं ना कहीं राकेश टिकैत भी कम नहीं है, क्योंकि राकेश टिकैत ने भी अब जिन जिन जगहों पर चुनाव रह गए हैं, यानी कि अब Punjab ही रह गया है और एक उत्तर प्रदेश, हर जगह पे अभी कुछ दिन पहले ऐलान किया था कि वो BJP को रोकने के लिए एक बार फिर से ऐलान करेंगे और वो प्रोटेस्ट करेंगे। अब ये चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि अभी तक जितने भी महीनों ये लोग जो रोडों पर बैठे, दिल्ली के बॉर्डरों पर बैठे, ये सिर्फ का ये सिर्फ तीन कृषि कानूनों की लड़ाई नहीं थी, बल्कि ये थी bharatiya janata party से लड़ाई जो भी लोग रोडों पर बैठे थे। पर आज अगर लोग और आज ये चीज हकीकत जो है वो आज जनता के सामने आ चुकी है, और यही बड़ा कारण है कि काफी ज्यादा लोग कह रहे हैं कि जिन भी लोगों की गिरफ्तारी Punjab में हुई है, जिन्होंने एसआर लद्दर के ऊपर और BJP के काफी और प्रत्याशियों की जान लेने की कोशिश की है, और जिन भी लोगों को Punjab पुलिस ने गिरफ्तार किया है उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और उनसे पूछा जाना चाहिए कि आखिरकार किसके कहने पर ये सारी चीजें हो रही हैं। क्योंकि जब बात ही कृषि कानून को लेकर थी तो कृषि कानून वापस हो चुके हैं, तो आज इस तरीके से बौखलाहट क्यों और खींच क्यों दिखाई जा रही है इस संगठन की तरफ से जिसका नाम है बीकेयू उग्रहन। इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।